इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे VODAFONE IDEA लिमिटेड के बारे में, जिसने कि अपने क्वार्टर वन के नंबर्स को जस्ट अभी पब्लिश कर दिया। तो चलिए देखते हैं इस बार के नंबर्स कैसे रहे। तो आउटकम की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ रिजल्ट्स को लेकर अनाउंसमेंट हुई है, dividend, बोनस या स्प्लिट से रिलेटेड में कोई न्यूज़ देखने को नहीं मिल रही। तो चलिए देखते हैं VODAFONE IDEA के इस बार के जो कंसोलिडेटेड नंबर्स है वो कैसे रहे। सारे फिगर मिलियंस में इन करोड़ में बात करेंगे। क्वार्टर वन की अर्निंग से, फोर की अर्निंग से, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर वन का डेटा आपको थर्ड कॉलम में देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस कंपनी का कितना रहा, जो कि लास्ट ईयर क्वार्टर वन आपको लास्ट कॉलम में देखने को मिलेगा। और कंपनी का जो रेवेन्यू था टोटल वो अप्रॉक्स था ten thousand six fifty five का, वो इस बार ten thousand five hundred eight पे आ गया। और क्वार्टर फोर में ten thousand six hundred six था, वो इस बार ten thousand five hundred eight पे आ गया। तो इस बार का जो रिवेन्यू है वो क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह डाउन है। और मार्केट का जो अनुमान था वो ten thousand six fifty five crore का था, जो कि हमें मिस होता हुआ देखने को मिल रहा है डेढ़ सौ करोड़ से। तो मार्केट एस्टिमेट को बीट नहीं कर पाया रिवेन्यू और क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों जगह गिरावट है। देन उसमें आप अदर इनकम ऐड करेंगे तो आएगी कंपनी की टोटल इनकम, जो कि टेन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से टेन थाउजेंड सेवन हंड्रेड पे आ गई। और क्वार्टरली भी same ten thousand six thirty nine से टेन थाउजेंड सेवन सिक्सटी फोर पे। तो after the adjustment of other income आपको total income quarter plus yearly बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। देन अगर एक्सपेंसेस की बात करें तो ईयरली खर्चे 18,000 करोड़ से 17,000 पे आ गए, क्वार्टरली भी 18 से कम होकर 17 पे। तो इस बार इनकम भी बढ़ी है और कंपनी के एक्सपेंसेस भी हमें कम देखने को मिल रहे हैं। देन डिस्कस करते हैं कंपनी को टोटल प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड कितना हुआ। तो लास्ट ईयर कंपनी को 7800 करोड़ का लॉस था क्वार्टर वन में और क्वार्टर फोर में 7600 करोड़ का, और इस बार 6400 करोड़ का कंपनी को लॉस हुआ है। तो काफ़ी अच्छी खासी रिकवरी हज़ार करोड़ से ज़्यादा की क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों जगह देखने को मिल रही है। मार्केट एस्टिमेट की बात करें तो मार्केट ने जो अनुमान लगाया था, मार्केट ने भी लॉस का लगाया था, बट जो एस्टिमेट लगाया था वो seven thousand six thirty nine crore का लगाया था, जो कि एस्टिमेट के हिसाब से काफ़ी सही लॉसेस देखने को मिल रहे हैं। तो जितना लॉसेस का अनुमान था उससे काफ़ी कम लॉसेस देखने को मिल रहे हैं। सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में लॉसेस रिकवर हुए तो ईपीएस भी आपको रिकवर होता हुआ देखने को मिलेगा। तीनों नेगेटिव में है, 1.61, 1.57 और इस बार लॉसेस कम है तो 1.02 नेगेटिव का। तो ओवरऑल नंबर्स तो खैर अच्छे नहीं है, बट लॉसेस में रिकवरी हुई है और मार्केट ने जितनी उम्मीदें करी थी उससे कम लॉसेस देखने को मिले। तो बिल्कुल एक पॉजिटिव रिएक्शन हो सकता है मार्केट का। तो आपके पास कितने शेयर्स हैं इसके कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।